जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2023-24 के सीबीटी एग्जाम के कट ऑफ मार्क्स के बारे में। देखिए दोस्तों, जितने भी ये स्टेट है सभी ये स्टेट का कैटेगरी वाइज कट ऑफ जो है आज की इस वीडियो में जानेंगे। एक्सपेक्टेड आपको कट ऑफ बताएंगे सीबीटी एग्जाम में जो है कितना इस बार आपका कट ऑफ जाएगा। और दोस्तों जितने भी कट ऑफ है सभी प्रीवियस ईयर के एनालिसिस करके जो है तैयार किए हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ की डिटेल्स आपको बताते हैं। और आप भारत के किसी भी स्टेट या केंद्र शासित प्रदेश से है सभी का कट ऑफ आज की इस वीडियो में category wise male and female दोनों कैंडिडेट का जानेंगे। और आप सभी को पता है एसएससी कांस्टेबल जीडी का एग्जाम 60% प्लस जो है आपका यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। 7 मार्च तक आपका लास्ट एग्जाम है, उसके बाद दोस्तों आपका आंसर की आएगा, उसके बाद रिजल्ट। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट के लिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो कट ऑफ का डिटेल्स है वो आप सभी यहाँ पे देख लीजिए। अलग अलग स्टेट वाइज जो है कट ऑफ इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन एक इंपॉर्टेंट जानकारी आप सभी को बता दें, आप सभी को पता होगा एसएससी कांस्टेबल जीडी के सीबीटी एग्जाम का जो कट ऑफ है वह डिपेंड करता है दोस्तों आपके स्टेट पर। इसके अलावा दोस्तों डिपेंड करता है आपके कैटेगरी पर, और इसके अलावा दोस्तों डिपेंड करता है आपके एरिया पर। आप सभी को पता है ये तीन फैक्टर जो है आपका इंपॉर्टेंट होता है सीबीटी एग्जाम के कट ऑफ के लिए, क्योंकि जो आपका कट ऑफ तैयार किया जाता है स्टेट वाइज, कैटेगरी वाइज और एरिया वाइज। और दोस्तों एरिया की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि बॉर्डर, नक्सल और जनरल, ये तीन एरिया आपका होता है, जिसमें बॉर्डर और नक्सल एरिया से अगर आप बिलोंग करते होंगे तो इसका कट ऑफ जो है कम जाता है। लेकिन वहीं दोस्तों अगर आप जनरल एरिया से बिलोंग करते हैं तो इसका कट ऑफ जो है काफ़ी ज़्यादा हाई आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी candidate border and Naxal area से है वैसे कैंडिडेट का कट ऑफ कम जाएगा जनरल के तुलना में, क्योंकि जनरल एरिया का कट ऑफ जो है ज़्यादा देखने को मिलता है। और दोस्तों आप सभी को पता है कि ये स्टेट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ स्टेट तो ऐसे हैं जैसे कि साउथ एरिया का और नॉर्थ ईस्ट का, यहाँ पे तो मिनिमम पासिंग मार्क्स लाने पर भी दोस्तों रिजल्ट हो जाता है। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है। तो चलिए दोस्तों सबसे ज़्यादा जो सबसे पहले कट ऑफ जाता है उसके बारे में जानते हैं, उसके बाद दोस्तों बाकी जितने भी ये स्टेट है सभी का कट ऑफ जानेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बिहार, यूपी, उत्तराखंड, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, इन सभी स्टेट से आते हैं। तो इसके बारे में सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि इस स्टेट का कट ऑफ क्या रहेगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता होगा इन सभी स्टेट का कट ऑफ जो है सबसे ज़्यादा हाई देखने को मिलता है। और स्पेशल जो है यूपी एंड बिहार, ये दो स्टेट तो ऐसे हैं जहाँ पे कट ऑफ सबसे ज़्यादा हाई देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ सबसे पहले मेल कैंडिडेट का देखते हैं कि इन सभी स्टेट के लिए जो है मेल कैंडिडेट का कट ऑफ क्या रहेगा। और एक इंपॉर्टेंट जानकारी बता दें, देखिए दोस्तों ये कट ऑफ जो है मैंने जनरल एरिया के जो कैंडिडेट है उसके ध्यान में रखते हुए तैयार किए हैं। नक्सल वाले जो कैंडिडेट है उनका जो है थोड़ा सा इससे कम ही रहेगा। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों मेल कैंडिडेट का कट ऑफ सबसे पहले जानते हैं। तो देखिए दोस्तों अनरिजर्व की बात करें तो इस बार सीबीटी एग्जाम का, ये सीबीटी एग्जाम का कट ऑफ है, ये कोई फाइनल कट ऑफ आपको नहीं बता रहे हैं। सीबीटी एग्जाम में इस बार दोस्तों अनरिजर्व का जो कट ऑफ है 105 मार्क्स से लेकर 120 मार्क्स तक आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि इस बार वैकेंसी की संख्या काफ़ी कम है और फॉर्म अप्लाई सैंतालीस लाख स्टूडेंट किए हैं। तो पिछले बार की तुलना में जो है वैकेंसी की संख्या इस बार 50 परसेंट है, यानी कि ज़्यादा है। तो दोस्तों डेफिनेटली है कि इस बार कट ऑफ जो है प्रीवियस भर्ती की तुलना में ज़्यादा जाएगा और उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये कट ऑफ आपका तैयार किए हैं। तो अनरिजर्व का 105 से लेकर 120 के बीच जो है आप सभी का कट ऑफ रहेगा। इसमें जो नक्सल और बॉर्डर एरिया के कैंडिडेट होंगे उनका जो है 105 के आसपास रह सकता है, लेकिन जो जनरल एरिया होते हैं वहाँ पे कट ऑफ हाई चला जाता है। तो इसलिए यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंट हम रखे हैं पंद्रह मार्क्स का। तो दोस्तों 105 से 120 रहेगा। वहीं ओबीसी की बात करें तो 100 से लेकर 115 के बीच अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो बिल्कुल आपका सेफ स्कोर है। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात करें तो अंठानवे से लेकर 115 मार्क्स, एससी की बात करें तो पंचानवे से 105 और एसटी की बात करें तो 90 से 100 के बीच अगर आपका मार्क्स है तो आपका सीबीटी एग्जाम में दोस्तों रिजल्ट रहने की पूरी संभावना रहेगा। ये मेल कैंडिडेट का कट ऑफ है इन सभी स्टेट के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट का देख लीजिए। तो फीमेल कैंडिडेट की कट ऑफ की बात करें तो दोस्तों फीमेल कैंडिडेट में भी कंपटीशन अब काफ़ी ज़्यादा है। जितना वैकेंसी है फीमेल कैंडिडेट के अंतर्गत उसके अकॉर्डिंग काफ़ी सारे जो है फॉर्म भी फिल हुए हैं। तो फीमेल में भी आपका कंपटीशन कम नहीं रहने वाला है, क्योंकि प्रीवियस भर्ती में देखेंगे तो फीमेल कैंडिडेट का भी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई गया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो अनरिजर्व के लिए 100 से 115, ओबीसी के लिए पंचानवे से 105, ईडब्ल्यूएस के लिए तिरानवे से 105 मार्क्स और वहीं दोस्तों एससी की बात करें तो सतासी से संतानवे और एसटी के लिए पचासी से पंचानवे के बीच आपका मार्क्स रहेगा। तो इतना अगर आपका स्कोर है तो आप बिल्कुल सेफ स्कोर में रहेंगे, आपका सीबीटी एग्जाम में रिजल्ट रह जाएगा। और दोस्तों बिल्कुल प्रीवियस ईयर के एनालिसिस करके मैंने बनाए हैं और प्रीवियस ईयर के कटऑफ से पाँच से दस मार्क्स जो है मैंने ज़्यादा लिए हैं सभी में, क्योंकि इस बार वैकेंसी कम है तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, इसलिए पाँच से दस नंबर मैंने सभी कैटेगरी में जो है ज़्यादा मार्क्स इसमें ऐड किए हैं प्रीवियस ईयर के तुलना में एवरेज। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पे कट ऑफ जो है कम जाता है, जैसे कि वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र। ये सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो इन सभी का कट ऑफ आप देख लीजिए। देखिए दोस्तों मेल कैंडिडेट की बात करें तो इन सभी स्टेट की जो कट ऑफ है मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर देखेंगे अनरिजर्व के लिए पंचानवे से 105, ओबीसी के लिए 90 से 100, ईडब्ल्यूएस के लिए 88 से 100 मार्क्स, एससी के लिए 80 से 90, एसटी के लिए 75 से 85। ये दोस्तों सीबीटी एग्जाम का कट ऑफ मेल कैंडिडेट के लिए आपको बता रहे हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ देखेंगे इन सभी स्टेट के लिए जो यहाँ पे अभी आपको बताए हैं इन सभी स्टेट के लिए। तो फीमेल कैंडिडेट का अनरिजर्व के लिए 90 से 100, ओबीसी के लिए सतासी से संतानवे मार्क्स, ईडब्ल्यूएस के लिए पचासी से संतानवे मार्क्स और एससी के लिए दोस्तों यहाँ पे 80 से 90 मार्क्स और एसटी के लिए 75 से 85 मार्क्स। तो गर्ल्स कैंडिडेट है और इन सभी स्टेट से अगर आप सभी आते हैं और जो अभी आपको यहाँ पे स्कोर बताए हैं कैटेगरी वाइज, इतना के बीच अगर आपका मार्क्स है तो आप बिल्कुल सेफ स्कोर है, आपका रिजल्ट जो है सीबीटी में हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों नॉर्थ ईस्ट एंड साउथ की जो एरिया है और इसके अलावा जम्मू कश्मीर लद्दाख को यहाँ पे मैंने ऐड किए हैं। यहाँ पे स्टेट का नाम देखेंगे, सभी स्टेट का नेम मैंने लिख दिए हैं जो कि नॉर्थ ईस्ट और साउथ स्टेट के एरिया में आता है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख। तो इन सभी स्टेट की बात करें तो देखिए दोस्तों इसका सीबीटी एग्जाम का कट ऑफ जो है काफ़ी कम जाता है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी यहाँ पे रिजल्ट होता है। तो देखिए दोस्तों इस बार क्या रहेगा, इस बार जो है इन सभी जितने भी स्टेट है इसका कट ऑफ आप सभी को यहाँ पे बता रहे हैं। देखिए दोस्तों मेल कैंडिडेट की बात करें सीबीटी एग्जाम के लिए तो अनरिजर्व में 70 से 80, ओबीसी के लिए पैंसठ से 75 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस के लिए तिरसठ से 75, एससी के लिए उनसठ से उनहत्तर और एसटी के लिए 55 से सड़सठ। क्योंकि दोस्तों इन सभी स्टेट का कट ऑफ अगर आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में तो काफ़ी कम गए हैं, 50, 55, तिरपन, संतावन, 60 इस तरह मार्क्स पर सिलेक्शन हुआ है सीबीटी एग्जाम में। तो इस बार थोड़ा सा हाईएस्ट मार्क्स यहाँ पे हम रखे हैं, आप सभी देख सकते हैं, क्योंकि वैकेंसी कम है प्रीवियस के तुलना में, इसलिए थोड़ा सा कट ऑफ हाई यहाँ पे रखे हैं। इसके बाद दोस्तों फीमेल की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ तो प्रीवियस ईयर में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर हुआ है, तो इस बार आप देखेंगे इस बार थोड़ा सा हाई जाएगा। अनरिजर्व के लिए पैंसठ से पचहत्तर, ओबीसी के लिए साठ से सत्तर, ईडब्ल्यूएस के लिए अंठावन से सत्तर, एससी के लिए पचपन से पैंसठ मार्क्स और एसटी के लिए अड़तालीस से साठ। तो ये फीमेल कैंडिडेट का है। अब देखिए दोस्तों जितने भी मैंने कट ऑफ बताए हैं ये प्रीवियस ईयर के एनालिसिस करके बताए हैं। प्रीवियस ईयर में आप देख लीजिएगा इससे कम ही कट ऑफ आपका रहेगा। हालांकि दोस्तों हो सकता है कि जनरल एरिया में थोड़ा इससे ज़्यादा कहीं देखने को मिल जाए, वो अलग बात है, लेकिन एवरेज जो है मार्क्स जो था वो आप सभी को यहाँ पे मैंने कट ऑफ के रूप में बताए हैं। अब दोस्तों देखिए आंसर की का वेट कीजिए, आंसर की जब आ जाएगा उसके बाद आपको कन्फर्म जो है कट ऑफ का पता चलेगा कि कितना जो है स्कोर हो रहा है स्टूडेंट का। अभी आंसर की नहीं आया है तो आंसर की के बाद सभी स्टूडेंट के बारे में पता चल जाता है कि कौन से स्टूडेंट का कितने स्टूडेंट का कितना मार्क्स आ रहा है। तो उसके बाद भी आपको एक कट ऑफ बताएंगे, लेकिन अभी प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करके जो कट ऑफ है सीबीटी एग्जाम का वो मैंने आप सभी को बता दिए हैं।
I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों कट ऑफ का पीडीएफ चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा, इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा देंगे टेलीग्राम पर। और इसी तरह से दोस्तों चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आने वाले जो आंसर की है सभी इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।